गद्य क्या है? तो उत्तर है कि वह रचना जो छंद के बंधनों से मुक्त होती है गद्य कहलाती है, जैसे कहानी, निबंध, उपन्यास आदि। अब देखिए, छंद के बंधनों से मुक्त होती है तो छंद का अर्थ होता है बंधन, ठीक है। छंद का अर्थ होता है बंधन। जिस रचना में, यानी जिस रचना में मात्रा, वर्ण, गति, विराम तथा तुक आदि के नियमों का विचार रखकर शब्द योजना की जाती है उसे हम छंद कहते हैं। सिंपली आप यह कह सकते हैं कि छंद नियमों का क्या है, एक बंधन है। छंद के प्रयोग के कारण ही, यानी जिस रचना में छंद का प्रयोग हो जाता है वह रचना क्या कहलाती है, पद कहलाती है। परंतु जो रचना छंद के बंधन से मुक्त होती है उसी को हम क्या कहते हैं, गद्य कहते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि गद्य किसे कहते हैं, तो आप आसानी से बताइए कि वह रचना जो छंद के बंधनों से मुक्त होती है उसे हम गद्य कहते हैं, ठीक। अगला प्रश्न है कि गद्य और पद्य में अंतर बताइए। तो उत्तर होगा कि विषय की दृष्टि से गद्य और पद्य में यह अंतर है कि गद्य के विषय विचार प्रधान और पद्य के विषय भाव प्रधान होते हैं। अक्सर आप देखे होंगे कि गद्य के विषय यानी कि कहानी या निबंध या उपन्यास आप पढ़ते हैं तो वह क्या होते हैं कि उसमें जो विचार होता है वो विचारों की प्रधानता होती है उसमें, यानी कि आप उससे पढ़ते हैं तो आप किसी के विचार को पढ़ते हैं या किसी चीज़ों को आप सोचते हैं, ठीक है। और पद्य के विषय भाव प्रधान होते हैं, यानी कि जब आप पद्य को पढ़ते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ भाव निहित होता है, छुपा होता है। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि विषय की दृष्टि से गद्य और पद्य में यह अंतर है कि गद्य जो होता है, गद्य का जो विषय होता है वो विचार प्रधान होता है और पद्य का विषय भाव प्रधान होता है। अगला प्रश्न है, हिंदी गद्य का आविर्भाव कब हुआ? तो बहुसंख्य विद्वान हिंदी गद्य का आविर्भाव तेरहवीं शताब्दी में मानते हैं, किंतु हिंदी गद्य का वास्तविक स्वरूप उन्नीसवीं शताब्दी के नवजागरण काल में दिखाई पड़ता है। अब अगला प्रश्न है कि खड़ी बोली गद्य के चार प्रारंभिक उन्नायकों के नाम लिखिए। तो पहला है सदा सुखलाल, इंसा अल्लाह खां, लल्लू लाल, सदल मिश्र। अगला प्रश्न है, हिंदी की किन्हीं तीन बोलियों के नाम लिखिए। तो हिंदी की तीन बोली है ब्रज, खड़ी बोली, बुंदेली। आसानी से आपको ये याद हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हिंदी गद्य के प्रसार में ईसाइयों, पादरियों का क्या योगदान रहा? ठीक है, तो आप लिखेंगे ईसाइयों ने बाइबिल का खड़ी बोली में अनुवाद कराया, उसे उत्तर भारत के विभिन्न स्थानों में वितरित कर अपने धर्म के साथ ही हिंदी गद्य का भी प्रसार किया। अब लिख देंगे कि ईसाइयों का जो पवित्र ग्रंथ होता है बाइबिल, उन्होंने उसका अनुवाद क्या कराया, खड़ी बोली में ट्रांसलेट करवा दिया और उसे उत्तर भारत के विभिन्न स्थानों पर वितरित किया, बांटा अपने धर्म का प्रचार करने के लिए। तो अपने धर्म के साथ साथ ही उन्होंने हिंदी गद्य का भी प्रसार किया। अगला प्रश्न है कि रामचंद्र शुक्ल के को गद्य की किन दो विधाओं में सर्वाधिक सफलता मिली? तो निबंध और आलोचना। रामचंद्र शुक्ल को गद्य की दो विधाओं यानी निबंध और आलोचना में सर्वाधिक सफलता मिली। अब दिया है कि हिंदी गद्य का काल विभाजन कीजिए। तो आप इस वाले प्रश्न को कहीं नोट डाउन कर लेंगे, यानी सभी प्रश्नों को आप कर लीजिए, सभी important, परंतु इसमें से ज़रूर एक ना एक प्रश्न पूछा जाता है अक्सर। तो आप पूर्व भारतेंदु युग कब से कब तक चला? तेरहवीं सदी के मध्य से सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी तक, भारतेंदु युग सन अठारह सौ अड़सठ से उन्नीस सौ ईस्वी तक, द्विवेदी युग सन 1900 से 1922 ईस्वी तक, शुक्ल युग सन 1919 से 1938 ईस्वी तक, शुक्लोत्तर युग 1938 से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक, स्वातंत्र्योत्तर युग सन उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक। अगला प्रश्न है कि शुक्ल युग के सबसे प्रसिद्ध उपन्यास लेखक और उसके एक प्रमुख उपन्यास का नाम लिखिए। तो मुंशी प्रेमचंद हैं और उनका उपन्यास गबन, गोदान भी है। शुक्ल युग कब से कब तक माना जाता है? तो शुक्ल युग 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक माना जाता है। 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक माना जाता है। देखिए इसी में से यहाँ पर प्रश्न आपको मिल गया। आप देखिए कि पूछा है कि शुक्ल युग कब से कब तक माना जाता है, तो शुक्ल युग यहाँ देख रहे हैं 1919 से 1938 ईस्वी तक। तो ऐसे ही आपको लिखना है, ऐसे ही संबंधित एक न एक प्रश्न इससे आते हैं। अगला प्रश्न है शुक्ल युग को अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो शुक्ल युग को छायावादी युग, प्रसाद युग, प्रेमचंद युग के नामों से भी जाना जाता है। शुक्ल युग के प्रमुख गद्यकारों के नाम लिखिए। तो बाबू गुलाब राय, प्रेमचंद, श्याम सुंदर दास, जयशंकर प्रसाद पंत, निराला, हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर संपूर्णानंद आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। अगला प्रश्न है शुक्ल युग की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो शुक्ल युग की प्रमुख विशेषताएं निम्नवत है। पहला, इस युग में रचित गद्य अधिक कलात्मक हो गया। अगला है, इस युग की गद्य रचना में अनुभूति की सघनता और भाव की तरलता का समावेश हो गया। इस युग की गद्य रचना चित्रण प्रधान, लाक्षणिक और कवित्व पूर्ण हो गई। शुक्ल युग को यह नाम क्यों दिया गया? तो पंडित रामचंद्र शुक्ल के महत्वपूर्ण योगदान के कारण इस युग को उन्हीं के नाम पर शुक्ल युग का नाम दे दिया गया। किसके? महान योगदान के कारण? तो पंडित रामचंद्र शुक्ल के। अब अगला प्रश्न है कि शुक्ल युग यानी छायावाद युग के नाम से भी शुक्ल युग को जो जाना जाता है, हमने बताया आपको कि शुक्ल युग को छायावादी युग, प्रसाद युग, प्रेमचंद्र युग के नाम से भी जाना जाता है। तो उसी तरह से शुक्ल युग, छायावाद युग के किन्हीं दो ऐसे गद्य लेखकों के नाम लिखिए जो कव, जो कवि न हों अथवा शुक्ल युग के दो प्रसिद्ध गद्य लेखकों के नाम लिखिए। तो आपका उत्तर हो जाएगा प्रेमचंद और हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगला प्रश्न है कि ऐसे तीन गद्य लेखकों के नाम लिखिए जिन्होंने द्विवेदी युग तथा छायावादी युग दोनों में लेखन कार्य किया। तो श्याम सुंदर दास, चतुरसेन शास्त्री, पदुमलाल पुन्नालाल भगत सिंह। अगला प्रश्न है, शुक्ल युग के दो प्रसिद्ध कहानीकारों के नाम लिखिए अथवा हिंदी के दो प्रसिद्ध कहानी लेखकों के नाम लिखिए अथवा शुक्ल युग के किसी एक प्रसिद्ध कहानीकार का नाम लिखिए। तो आप लिखेंगे भगवती चरण वर्मा, आचार्य चतुरसेन शास्त्री, जयशंकर प्रसाद। तीन प्रश्न का एक ही उत्तर है, इसे भी आप important कर लेंगे। अगला प्रश्न है, शुक्ल युग के तीन निबंध लेखकों के नाम लिखिए। तो तीन निबंध लेखक हैं बाबू गुलाब राय, वियोगी हरि, श्याम सुंदर दास। शुक्ल युग के दो नाटककारों के नाम लिखिए, पहला जयशंकर प्रसाद, दूसरा सेठ गोविंद दास। अगला प्रश्न है, शुक्ल युग के दो उपन्यासकारों के नाम लिखिए, पहला है प्रेमचंद्र, दूसरा है चतुरसेन शास्त्री। अगला प्रश्न है, शुक्ल युग के दो प्रसिद्ध हिंदी साहित्य के इतिहासकारों के नाम लिखिए। तो सही उत्तर है रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नागेंद्र। अगला प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग का समय निर्धारण कीजिए। तो आप उसी वहीं से प्रश्न कर उत्तर पा सकते हैं। 1938 से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी की अवधि को हम क्या कहते हैं, शुक्लोत्तर युग मानते हैं। इसके बाद स्वातंत्रोत्तर युग आता है जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक है। अगला प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग को अन्य किन नामों से जाना जाता है? तो शुक्लोत्तर युग को छायावादोत्तर युग अथवा प्रगतिवादी युग के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, छायावादोत्तर यानी कि हमने बताया कि शुक्लोत्तर युग को छायावादोत्तर युग और प्रगतिवादी युग के नाम से भी जाना जाता है। तो इसीलिए प्रश्न पूछा है अगला घुमा के कि छायावादोत्तर यानी शुक्लोत्तर युग की प्रमुख गद्य विधाओं का उल्लेख कीजिए। तो निबंध, कहानी, उपन्यास, नाटक आदि छायावादोत्तर युग की प्रमुख गद्य विधाएं रहीं। अगला प्रश्न है कि शुक्लोत्तर युग के दो कहानीकारों के नाम लिखिए। तो शुक्लोत्तर युग या छायावादोत्तर युग या प्रगतिवादी युग के दो कहानीकारों के नाम जैनेन्द्र कुमार, इलाचंद जोशी। अगला प्रश्न है, शुक्लोत्तर युग के दो नाटककारों के नाम लिखिए। तो वृंदावन लाल वर्मा, डॉक्टर राम कुमार वर्मा। आज के लिए इतना ही, पुनः हम जुड़ेंगे आपसे एक नए वीडियो को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, महादेव।